तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी आलू और कसूरी मेथी की रेसिपी। आलू और कसूरी मेथी बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और ये बहुत जल्दी से बनकर तैयार हो जाती है। आलू और कसूरी सूखी मेथी जो है हमारी ये जल्दी से हमारी बन जाती है और ये रेसिपी हमारी 15 से 20 मिनट में बनकर तैयार हो जाती है। तो आइए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम एक कटोरी में मसालों को निकाल लेंगे। तो हमने यहाँ पर एक बड़ी चम्मच ली है नमक। इसके बाद इसके अंदर हमने ऐड करा है डेढ़ छोटी चम्मच धनिया पाउडर। धनिया पाउडर हमने डाल दिया है। इसके बाद इसके अंदर हमने ऐड करा है आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और डेढ़ छोटी चम्मच इसके अंदर हमने ऐड करी है लाल मिर्च पाउडर। तो मसाले हमारे निकाल लिए हैं। इसके बाद हमने यहाँ पर बॉइल्ड आलू लिया है। तो इंग्रेडिएंट हमारी रेडी हो चुकी है। एक कढ़ाई के अंदर हमने तेल ऐड कर दिया है। यहाँ पर हमने टू टेबल स्पून ऑयल लिया है। हमने यहाँ कटोरी में जीरा, पानी और साथ में मसाला तीनों चीज़ों को अलग निकाल लिया है। तो हमारा तेल अब बिल्कुल गर्म हो चुका है। तो इसके अंदर हम सबसे पहले ऐड करेंगे जीरा। जीरा हमारा डल चुका है। इसके बाद हमने इसके अंदर मसाले ऐड कर दिए हैं। मसाले डालने के बाद इसके अंदर हमने पानी ऐड करा है और मसाले अब बन चुके हैं। तो इसके अंदर हमने थोड़ी सी कसूरी मेथी इसके अंदर ऐड कर दी है। कसूरी मेथी दो मिनट में बन जाती है और इसके अंदर अब हमने ऐड कर दिया है बॉइल्ड आलू। तो इन सभी इंग्रेडिएंट के अंदर आलू को हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और थोड़े थोड़े आलू को हम चमचे की हेल्प से इसको मैश करते जाएँगे। तो हमारी आलू और कसूरी मेथी अच्छे से मसाले के अंदर मिक्स हो चुकी है। तो इसके अंदर अब हम ऐड कर देंगे धनिया। यहाँ पर हमने धनिए के पत्ते लिए हैं और इसको भी हमने ऐड कर दिया है। इसको हमने सर्व करा है एक बाउल के अंदर। तो ये सब्ज़ी हमारी बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और ये 15 से 20 मिनट में बनकर तैयार हो जाती है। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी हो वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें और आप मेरी वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।